नमस्कार, मैं हूं शुभी और आप देख रहे हैं News4Nation. जातीय जनगणना को लेकर बिहार सरकार को एक बड़ा झटका केंद्र सरकार की तरफ से दिया गया है। आपको बता दें कि जातीय जनगणना की मांग सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों की तरफ से लगातार की जा रही थी। खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सामने आकर कहा था कि अगर जातीय जनगणना की जाती है तो इससे हर तबके के लोगों का विकास होगा। खुद लालू प्रसाद यादव ने इस बात की मांग की थी। इसके अलावा तेजस्वी यादव पिछले कुछ दिनों से इस मुद्दे को लगातार उठाते दिखाई दे रहे थे, लेकिन इन सब के बीच केंद्र सरकार ने बिहार में सक्रिय तमाम राजनीतिक दलों को एक बड़ा झटका दिया है। क्या है पूरी जानकारी हमारे पास, आपको विस्तार से देते हैं। जातिगत जनगणना के मामले को लेकर बिहार को बड़ा झटका लगा है। खुद मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जातीय जनगणना को लेकर पक्ष में बयान देते रहे। लालू प्रसाद यादव भी जातीय जनगणना की मांग बराबर करते रहे। इधर हाल के महीनों में तेजस्वी यादव ने जातीय जनगणना के मुद्दे को प्रमुखता के साथ उछाला है, लेकिन केंद्र सरकार ने इस मामले को लेकर अपना रुख स्पष्ट कर दिया। ऐसे में सरकार के फैसले से बिहार के सक्रिय राजनीतिक दलों को गहरा झटका लग सकता है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि जातीय आंकड़े की जनगणना इसलिए जरूरी है क्योंकि इससे हर तबके की तरक्की के लिए सही स्थिति स्पष्ट होगी। राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव ने इसे लंबे अरसे तक मुद्दा बनाकर रखा था। बिहार के लगभग सभी सियासी पार्टियों ने यह मांग अपने स्तर पर बराबर जारी रखी। हाल के दिनों में तेजस्वी यादव इस मामले को लेकर काफी मुखर रहे, लेकिन लोकसभा में एक सवाल में केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने बताया कि 2021 की जनगणना के साथ केंद्र सरकार केवल एससी एसटी वर्ग के लोगों की गिनती कराने के पक्ष में है। केंद्र सरकार का ये फैसला आरजेडी जेडीयू समेत बिहार के लगभग सभी राजनीतिक दलों की भावनाओं के उलट है। दरअसल बिहार विधानमंडल के दोनों सदनों द्वारा जाति आधारित जनगणना कराने के पक्ष में दो दो बार सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित कर केंद्र सरकार को भेजा गया है। पहली बार 2019 में, फिर अगले साल 2020 में दोनों सदनों द्वारा इस तरह का प्रस्ताव भेजा गया। यही नहीं, दोनों सदनों में भाजपा के सदस्यों ने भी जातिगत जनगणना कराए जाने के पक्ष में अपना समर्थन दिया था, लेकिन केंद्र के इस रूप के बाद निश्चित तौर पर बिहार में सियासत भी होगी। बता दें कि 2019 और 2020 में बिहार विधानमंडल के दोनों ही सदनों के द्वारा सर्वसम्मति से दो दो बार जाति आधारित जनगणना को लेकर प्रस्ताव पारित किया गया, केंद्र सरकार तक भेजा गया, लेकिन इस प्रस्ताव को खारिज कर दिया गया है, ठुकरा दिया गया है। खुद केंद्र सरकार ने सदन में इस बात की चर्चा की है।
नित्यानंद राय की बात करें तो उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि एससी एसटी को ही जातीय जनगणना में रखा जाएगा, यानी कि पूरी तरीके से अब bihar में इसको लेकर सियासत गर्मा उठेगी। लगातार इन बातों की चर्चा bihar के सियासी गलियारों में पहले से ही हो रही थी। अब देखना ये होगा कि सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों का ही इस मसले पर क्या रुख सामने आता है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहे News4Nation के साथ। नमस्कार।